नमस्कार साथियों, मेरा नाम है अक्षय और आपका स्वागत है Drishti IAS चैनल की इस नई वीडियो में। ये हमारा करंट अफेयर रिवीजन का प्रोग्राम है, जहां पर हम इस बार के प्रीलिम्स एग्जाम को देखते हुए पिछले साल की जो भी इंपॉर्टेंट खबरें रही हैं उन खबरों को एक बार रिवाइज करने की कोशिश कर रहे हैं, ताकि यदि आपके प्रश्न पत्र में इसको लेकर के कोई भी सवाल आता है तो उस सवाल को सॉल्व करने में आपको किसी भी तरह की समस्या का सामना ना करना पड़े। तो जाहिर तौर पर उम्मीद है कि पूरा जो प्रोग्राम है वो आपको आपकी तैयारी में मदद कर रहा होगा और आपकी कॉन्फिडेंस को बढ़ाने में भी योगदान देगा, क्योंकि जब हमारे पास नॉलेज ज़्यादा होती है तो जाहिर तौर पर हमारा कॉन्फिडेंस और ज़्यादा बढ़ जाता है। तो चलिए इसी नोट के साथ वीडियो की शुरुआत करते हैं और आज की जो हमारी वीडियो है वो आप जानते हैं इकोनॉमिक्स की सीरीज को, अर्थशास्त्र की सीरीज को बेसिकली यहाँ पर कवर करने की कोशिश की जा रही है। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और अपनी पहली खबर पे बात करते हैं। तो हमारी जो पहली खबर है वो संयुक्त राज्य अमेरिका में भारत के जो खाद्य निर्यात है उसके अस्वीकरण को लेकर के है, उसके बेसिकली रिफ्यूजल कह सकते हैं आप, या फिर उसके रिजेक्शन को लेकर के है। खबर चर्चा में क्यों आई है? तो खबर चर्चा में इस वजह से आई है क्योंकि अमेरिका का एक डिपार्टमेंट है एफडीए, एफडीए यानी कि संयुक्त राज्य अमेरिका का खाद्य एवं औषधि प्रशासन यानी फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन। तो इसकी ओर से बेसिकली एक रिपोर्ट जारी की गई है जो कि पिछले चार वर्षों में अमेरिका में जो खाद्य आयात आया है उसको लेकर के डेटा जारी किया गया है, जिसमें अमेरिकी बाजार में भारतीय खाद्य निर्यातकों के सामने बड़ी चुनौती को उजागर किया गया है। दरअसल ये पूरी रिपोर्ट ये बताती है कि किस तरह से दुनिया के चार बड़े देश ऐसे हैं, खासतौर पर आप कहें दुनिया के तीन बड़े देश ऐसे हैं जिनकी ओर से चाइना को जो है निर्यात किया, सॉरी जिनकी ओर से अमेरिका को खाद्य निर्यात किया जा रहा है और उनका खाद्य निर्यात का जो जो रिजेक्शन है, जो रिफ्यूजल है, वो रेट बहुत ज्यादा है। उसको लेकर के इस पूरी रिपोर्ट में बात की गई है। तो रिपोर्ट में अगर आप देखें तो बेसिकली आंकड़ों में कहा गया है कि भारत, चाइना और मैक्सिको ये तीन देश ऐसे हैं जिनका जो रिफ्यूजल रेट है वो अमेरिका में सबसे ज्यादा है। अब इसको थोड़ा सा समझने से पहले, इसमें डेटा में क्या बताया गया है उसको समझने से पहले आपको यह समझना होगा कि आखिर यहाँ पर कहने की कोशिश क्या की गई है। अगर उसको आप समझने की कोशिश करें तो होता क्या है, होता यह है कि इसमें कहना कहने की कोशिश ये की गई है कि बेसिकली भारत, चाइना और अमेरिका की ओर, भारत, चाइना और मैक्सिको की ओर से अमेरिका में जो भी फूड प्रोडक्ट्स भेजे जाते हैं, होता क्या है कि अमेरिका की जो अथॉरिटीज हैं, एफडीए हो गया, दूसरी जो फूड रेगुलेटरी अथॉरिटीज हैं, वो उस खाने की जांच करती हैं। उस खाने की जांच के दौरान उनमें कुछ गलत निकल करके आता है। गलत क्या निकल सकता है उस पर आगे बात करेंगे। और जब वो चीजें गलत निकल करके आती हैं तो उनको रिजेक्ट कर दिया जाता है और फिर वो अमेरिकी बाजार में नहीं बिकती हैं, वो वापस भारत में आ जाती हैं। इसको आप कहते हैं शिपमेंट शिपमेंट रिजेक्शन या फिर शिपमेंट रिफ्यूजल। तो इसी प्रोसेस को, इसी पूरे इसी इन्हीं चीजों को लेकर के यहाँ पर बात की गई है। और रिपोर्ट ये बताती है कि अमेरिका में बेसिकली जो भी खाद्य पदार्थ जाते हैं उसमें तीन देशों का रिफ्यूजल रेट सबसे ज्यादा है। इसमें पहले नंबर पर आपको भारत मिलेगा, इसके बाद चाइना और फिर आपको मेक्सिको मिलेगा। अब रिपोर्ट की बात करते हैं तो हमने रिपोर्ट को जो है बहुत सरल तरीके से संक्षेप में समझ लिया। रिपोर्ट ये बताती है कि भारत की जो रिफ्यूजल दर है, जिसको आप जो है इंकार दर भी कह सकते हैं, आप या अस्वीकृति दर भी कह सकते हैं, तो भारत की जो रिफ्यूजल रेट है वो 0.15% के आसपास है। वहीं दूसरी तरफ जब आप बात करते हैं चाइना की, तो चाइना का जो रिफ्यूजल रेट है वो 0.022% के आसपास है और मेक्सिको की जब आप बात करते हैं तो इसका रिफ्यूजल रेट 0.025% के आसपास है। अब यहां पर जब आप इस डेटा को देखेंगे तो आसानी से आप इस डेटा के आधार पर निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि इन तीन देशों में भी चाइना और मेक्सिको की तुलना में भारत का जो रिफ्यूजल रेट है वो सबसे ज्यादा है। तो ये चीज जो है, ये रिफ्यूजल रेट जो है वो भारत के निर्यात के लिए, भारत जो भी अंतर्राष्ट्रीय व्यापार करता है अमेरिका के साथ, उसमें एक बड़ी बाधा उत्पन्न करता है। ये कुल निर्यात की तुलना में भारतीय खाद्य निर्यात को अस्वीकृत करने की जो है अधिक घटनाओं की तरफ इशारा करता है। तो ये तो हमने बेसिकली रिपोर्ट में क्या बताया गया है उसकी बात की, क्या डेटा पेश किया गया है। अब रिपोर्ट ये भी बताती है कि ये जो रिफ्यूजल होते हैं इन अस्वीकृतियों का कारण क्या है। तो कारणों की अगर आप एक बार बात करें, कारणों को अगर आप देखें तो कई बार क्या होता है, उत्पाद जो है विघटित पदार्थों से दूषित पाए जाते हैं। कई बार जो आपके प्रोडक्ट्स हैं, जो खाद्य पदार्थ हैं, वो पॉल्यूटेड होते हैं या अन्यथा उपभोग के लिए अनुपयुक्त होते हैं, यानी कि उनको जो है कंज्यूम नहीं किया जा सकता, जो कि अमेरिका के अथॉरिटी के जो स्टैंडर्ड्स हैं उन स्टैंडर्ड्स को कई बार जो प्रोडक्ट्स हैं वो पूरा नहीं कर पाते हैं। इसके अलावा अस्वीकृत उत्पादों में कई बार जो है आपको पेट में गंभीर संक्रमण पैदा करने वाले बैक्टीरिया साल्मोनेला भी देखने को मिलता है। तो ये बैक्टीरिया है साल्मोनेला, ये बैक्टीरिया कई बार आपको फूड प्रोडक्ट्स में देखने को मिलेगा। इसके अलावा कुछ उत्पादों में आपको अस्वीकृत अस्वीकृत दवाओं, असुरक्षित खाद्य योजकों और निषिद्ध पदार्थों की उपस्थिति भी नजर आएगी, जिसकी वजह से उनको जो है अस्वीकार कर दिया जाता है। तो कई बार आपको जो है ऐसी दवाएं देखने को मिलेंगी, कई बार जो है आपको खाने में ऐसे ड्रग्स देखने को मिलेंगी जो कि जो है निषिद्ध हैं, जो कि जिनको बैन किया गया है अमेरिका में, तो उसकी वजह से भी कई बार आप, कई बार आपको जो है रिफ्यूजल देखने को मिलता है। इसके अलावा गलत पोषण संबंधी लेबल कई बार आपको देखने को मिलते हैं। कहीं पर जो है शुगर कंटेंट ज्यादा होता है उसको कम दिखाया जाता है, कहीं पर प्रोटीन कम होता है उसको ज्यादा दिखाया जाता है। तो लेबलिंग भारत में आपको कम देखने को मिलती है, लेबलिंग संबंधी समस्या यहाँ पर मौजूद होती है। इसके अलावा कई बार भारतीय उत्पादों में भ्रामक स्वास्थ्य दावे भी देखने को मिलते हैं, यानी कि ये कहा जाता है कि ये जो प्रोडक्ट है आपकी इस बीमारी को ठीक कर देगा, आपकी फला बीमारी को ठीक कर देगा। तो ये दावे भी आपको भारतीय उत्पादों में बहुत ज्यादा देखने को मिलेंगे, जिनकी वजह से अमेरिकन अथॉरिटीज की ओर से उनको बैन कर दिया जाता है, उनको रिजेक्ट कर दिया जाता है और वो उत्पाद वापस भारत में आ जाते हैं। तो ये बेसिकली कुछ समस्याएं हुई जो कि आपको भारतीय उत्पादों के साथ देखने को मिलेंगी। तो अब इन्हीं समस्याओं के आधार पर आप निष्कर्ष भी निकाल सकते हैं कि उपाय क्या हो सकते हैं। उपाय यही होगा कि सबसे पहले भारतीय अथॉरिटीज जो हैं उनको अपने नियमों को अंतर्राष्ट्रीय स्टैंडर्ड के बनाने होंगे, क्योंकि भारत के नियमों के हिसाब से, भारत के स्टैंडर्ड के हिसाब से हो सकता है वो उत्पाद सही हो, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय स्टैंडर्ड्स के हिसाब से हो सकता है वो उत्पाद गलत हैं। तो सबसे पहले भारत में जो स्टैंडर्ड्स हैं उनको इंटरनेशनल लेवल का बनाना पड़ेगा। इसके अलावा उनकी जांच, उनका इंप्लीमेंटेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा जो हम लेबलिंग को लेकर के बात करते हैं कि भारतीय उत्पादों में गलत लेबलिंग आपको देखने को मिलती है, उस समस्या से निपटने की भी जरूरत है। भारतीय उत्पादों में बेहतर लेबलिंग होनी चाहिए। जो भ्रामक दावे किए जाते हैं उन दावों से बचने की जरूरत है। जैसा कि हाल ही में पिछले कुछ समय में आपने देखा कि सुप्रीम कोर्ट लगातार इस तरह के मामलों पर संज्ञान ले रहा है और इस तरह के मामलों से निपटने की कोशिश की जा रही है जहां पर उत्पादों और एडवर्टीजमेंट में जो गलत दावे किए गए हैं उन दावों से निपटने के लिए और इन दावों के पीछे जो लोग मौजूद हैं उनके खिलाफ सख्त कार्यवाही करने की कोशिश लगातार सुप्रीम कोर्ट की ओर से की जा रही है और इसमें पतंजलि का नाम सबसे ऊपर आपको देखने को मिलेगा। तो इस तरह की जो चीजें हैं, इस तरह के उपाय आपको अपनाते हुए सरकार नजर आ सकती है अगर सरकार इस पर बेहतर ढंग से काम करती है। अब इसके अलावा अगर आप दीर्घकालिक रुझानों की बात करें रिफ्यूजल को लेकर के, यानी कि भारत के जो प्रोडक्ट अमेरिका में जाते हैं उसका लॉन्ग टर्म व्यू क्या है, लॉन्ग टर्म पैटर्न क्या है, उसको अगर आप समझने की कोशिश करें तो पिछले एक दशक में अगर आप देखेंगे तो भारत के लिए थोड़ी सी अच्छी खबर जरूर सामने आती है। अच्छी खबर क्या है? भारत के लिए थोड़ी अच्छी खबर ये सामने आती है कि भारत की ओर से जो भी खाद्य निर्यात किया गया उनकी जो रिफ्यूजल रेट थी उसकी संख्या में अगर आप देखेंगे तो आपको गिरावट जरूर नजर आएगी। जैसे कि अगर आप देखें तो 2015 में जो रिफ्यूजल रेट था, वो जो, जो रिफ्यूजल संख्या थी वो आपका 1591 के आसपास थी, 1591 के आसपास थी। वहीं 2023 में ये घट करके 1033 के आसपास पहुंच गई थी, यानी कि इसमें गिरावट आपको जरूर नजर आएगी। लेकिन इसके बावजूद भी, इस रिफ्यूजल के बावजूद भी अगर आप देखेंगे, यानी कि लगातार भारतीय प्रोडक्ट रिफ्यूज हो रहे हैं, उनकी परसेंटेज संख्या भी ज्यादा है, लेकिन इस रिफ्यूजल के बावजूद भी अगर आप देखेंगे तो वित्त वर्ष 2023 में अमेरिका को भारत का खाद्य निर्यात जो था वो 1.45 बिलियन डॉलर के आसपास पहुंच गया था, जिसके पिछले वित्तीय वर्ष जो है उससे 16% की बढ़ोतरी आपको देखने को मिली थी। तो एक तरफ जो है भारत के जो प्रोडक्ट हैं वो रिफ्यूज हो रहे हैं अमेरिका में, उनको रिजेक्ट किया जा रहा है, लेकिन दूसरी तरफ अगर आप देखेंगे, दूसरी जो पिक्चर है वहां से आपको पता चलता है कि भारतीय उत्पादों की जो बिक्री हो रही है वो वहां पर बढ़ रही है, या फिर आप कह सकते हैं उनकी जो सप्लाई है वो वहां पर बढ़ रही है, जिसकी वजह से दोनों देशों के बीच में जो व्यापार है उस व्यापार में भी आपको बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। अमेरिका को बेसिकली प्रमुख भारतीय निर्यात में बासमती चावल शामिल है, बासमती चावल भारत की ओर से निर्यात किया जाता है। प्राकृतिक शहद नेचुरल हनी इसमें शामिल है, ग्वारगम इसमें शामिल है। इसके अलावा अनाज में अगर आप देखें तो अनाज से बनी हुई जो चीजें होती हैं वो अमेरिका को निर्यात की जाती हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे जो कि यहाँ पर हमें देखने को मिले हैं। इसके अलावा अगर आप देखें तो अमेरिकी खाद्य आयात इंकारों का समर्थन करने को लेकर के अंतर्राष्ट्रीय उपाय कौन-कौन से हैं, यानी कि इंटरनेशनल लेवल पर ऐसे कौन-कौन से मैकेनिज्म हैं जो कि अमेरिका को ये अधिकार देते हैं कि वो भारत के उत्पादों को इंकार कर सकती है, या फिर किसी भी देश को ये अधिकार देते हैं कि वो भारत के उत्पादों को इंकार कर सकती है, उनको रिजेक्ट कर सकती है, उनको रिफ्यूज कर सकती है।
तो इस तरह के मैकेनिज्म की अगर आप बात करें तो डब्ल्यूटीओ का एक मैकेनिज्म है, उसका एक समझौता है जिसका नाम है सैनिटरी और फाइटो सैनिटरी समझौता। तो ये जो समझौता है, इस समझौता बेसिकली सुनिश्चित करता है कि जो डब्ल्यूटीओ के सदस्य हैं उनके बीच में व्यापारिक उत्पाद कीट और बीमारियों से रहित, कीट और बीमारियां ना मौजूद हों उनमें, उनकी वजह से बीमारियां ना फैलें और खाद्य उत्पादों में हानिकारक पदार्थ या फिर रोगजनक जो पदार्थ हैं वो शामिल ना हो। तो ये सुनिश्चित करने का काम कौन करता है? ये काम किया जाता है आपका सैनिटरी और फाइटो सैनिटरी समझौते की ओर से। और वो समझौता किसके तहत आता है? ये समझौता आता है डब्ल्यूटीओ के तहत और इस समझौते पर साइन किए गए थे एक जनवरी उन्नीस सौ पिचानवे को। तो ये बेसिकली ये बेसिकली डब्ल्यूटीओ का समझौता है जिसमें भारत और अमेरिका सहित दुनिया के एक सौ चौसठ मेंबर आपको दिखाई दे जाएंगे। तो ये हमने समझौते पर बात की, समझौते के नाम को आपको याद रखना है सैनिटरी और फाइटो सैनिटरी अग्रीमेंट। चलिए बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं हमारी अगली खबर पे। तो हमारी जो अगली खबर है वो वैश्विक कर चोरी रिपोर्ट 2024 है। ये रिपोर्ट आपका यूरोपीय संघ कर वेधशाला यानी कि यूरोपियन यूनियन टैक्स लेबोरेटरी की ओर से जारी की गई है। तो इस पूरी रिपोर्ट में अगर आप देखें तो ये रिपोर्ट का नाम है बेसिकली आपका वैश्विक कर चोरी रिपोर्ट 2024 और ये रिपोर्ट बेसिकली आपका कर चोरी, अरबपतियों पर वैश्विक न्यूनतम कर और कर चोरी से निपटने के प्रयासों से संबंधित महत्वपूर्ण मुद्दों पर प्रकाश डालती है। तो रिपोर्ट ये बताती है कि पिछले कुछ जो हमारे पिछले कुछ दशक गुजरे हैं उनमें अंतर्राष्ट्रीय सुधारों में जो प्रयास किए गए हैं उनके प्रभाव कितना रहा है, उसकी जांच यहाँ पर करने की कोशिश की जाती है। इसमें अगर आप देखें, इन प्रभावों में अगर आप देखें, इन सुधारों में अगर आप देखें तो इसमें आपको सूचनाओं का स्वचालित आदान प्रदान देखने को मिलेगा, बहुराष्ट्रीय निगमों के लिए वैश्विक न्यूनतम कर पर अंतर्राष्ट्रीय समझौता देखने को मिलेगा। तो इस तरह के जो प्रयास किए गए हैं उन प्रयासों की वजह से कर चोरी को रोकने में कितना फायदा हुआ है, कितना नुकसान हुआ है, उसको लेकर के इस पूरी रिपोर्ट में बात की गई है। सबसे पहले आपको ये समझना होगा कि कर चोरी का मतलब क्या होता है। संक्षेप में अगर आप कहें तो कर चोरी का मतलब यह है कि आप अपनी लीगल आय को छुपाते हैं, आप अपनी आय को छुपा करके सरकारी को ये कहते हैं कि आपकी कमाई हुई है, जिसकी वजह से आपको जो है कम टैक्स देना पड़ता है और जो आप जो, जो आपने पैसा छुपाया है उस पर आपको टैक्स नहीं देना पड़ता, जिसकी वजह से आपका पैसा जो है बच जाता है। तो इसको आप कहते हैं कर चोरी का प्रोसेस। अब इसको अगर आप डेफिनेशन कर इसके ओर से समझने की कोशिश करें तो आप कह सकते हैं कि कर चोरी को आय को कम करके या कटौती को बढ़ा करके या विदेशी खातों में पैसे को ट्रांसफर करके या किसी की कर देनदारी को कम करने के लिए अन्यथा अन्य भ्रामक तरीकों का इस्तेमाल करके सरकार को देय करों का भुगतान करने से अवैध रूप से बचना है। यानी कि बेसिकली आपकी जो भी लाइबिलिटी बनती है टैक्स की, उसको अगर आप किसी भी तरह से बचाने की कोशिश करते हैं तो इसको कहा जाता है टैक्स इवेजन या फिर टैक्स चोरी। तो कौन कौन से तरीके हो सकते हैं? आप क्या कर सकते हैं, आप अपनी आय को कम करके दिखा सकते हैं। मान लीजिए आपने सौ रुपए कमाए और आप सरकार को बताते हैं पचास रुपए, तो आपके जो पचास रुपए बचे जिस पर आपने टैक्स नहीं दिया उस पर तो आपको फायदा हो गया। तो इससे आप क्या कर, आपने क्या किया, आपने टैक्स इवेजन किया, टैक्स चोरी करी। या फिर आप कटौती को बढ़ा करके दिखा सकते हैं।
अगर आप भारतीय कानूनों में देखेंगे, दुनिया के कई देशों के कानूनों में देखेंगे, तो वहां पर टैक्स में थोड़े एग्जेम्पशंस दिए जाते हैं, कुछ कटौती दी जाती है। जैसे अगर आप भारत में देखेंगे तो अगर आप एलआईसी भरते हैं तो आप उसको टैक्स में अपनी जो टैक्सेबल अमाउंट है उससे काट सकते हैं। म्यूचुअल फंड में अगर आप इन्वेस्ट करते हैं तो टैक्सेबल अमाउंट से काट सकते हैं। अगर आप कहीं दूसरी इन्वेस्टमेंट करते हैं तो टैक्सेबल अमाउंट से काट सकते हैं, या रेंट भरते हैं आप तो टैक्सेबल अमाउंट से काट सकते हैं। तो इस तरह का जो प्रोसेस है इससे भी आप अपनी कटौती को कम कर सकते हैं और अपने टैक्स को बचा सकते हैं। इसके अलावा अगर आप अपने पैसे को विदेशी खातों में ट्रांसफर कर देते हैं या फिर जो टैक्स हेवन्स है वहां ट्रांसफर कर देते हैं तो भी आपका पैसा बच जाता है। या फिर आप किसी दूसरा तरीका अपनाते हैं, सरकार को भ्रम में रखते हैं, तो इस पूरे प्रोसेस से आप जो भी पैसे बचाएंगे, जो भी पैसा आप, जो भी टैक्स बचाएंगे, उसको क्या कहा जाएगा? टैक्स इवेजन कहा जाएगा। तो इसमें वित्तीय जानकारी को गलत तरीके से प्रस्तुत करने या छुपाकर दायित्वों को कम करने का जानबूझकर और गैर कानूनी प्रयास शामिल है। अब इस कर चोरी से निपटने के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हमें क्या-क्या सुधार देखने को मिले हैं उसकी अगर आप बात करें तो बेसिकली इसमें जब सबसे पहला सुधार है वो है वैश्विक न्यूनतम कर, यानी कि global minimum tax GMT. GMT क्या है? तो ग्लोबल मिनिमम टैक्स की अगर आप बात करें तो दुनिया भर में एक निर्दिष्ट कॉर्पोरेट आय आधार पर एक मानक न्यूनतम दर जो है लागू करता है। कितनी दर लागू करता है? तो अगर आप ओईसीडी की बात करेंगे, आर्थिक सहयोग और विकास संगठन, उसकी ओर से ये प्रस्ताव दिया गया था कि हम जो है बहुत बड़ी अंतर्राष्ट्रीय कंपनियों पर, जो बड़ी मल्टीनेशनल कंपनीज हैं उन पर जो है पंद्रह प्रतिशत न्यूनतम कर लगा सकते हैं, जिसे संभावित रूप पर रूप से वार्षिक कर राजस्व में डेढ़ सौ बिलियन अमेरिकी डॉलर तक अतिरिक्त सृजित हो सकता था। और दुनिया भर के जो तमाम देश थे, तकरीबन एक सौ छत्तीस देश, जिसमें भारत भी शामिल था, इन एक सौ छत्तीस देशों ने एक साथ मिलकर के कर चोरी पर अंकुश लगाने के लिए दो हज़ार इक्कीस में पंद्रह प्रतिशत न्यूनतम, पंद्रह प्रतिशत वैश्विक न्यूनतम कर को लागू किया था। यानी कि बेसिकली अब जो कंपनियां हैं उन पर कम से कम इतना टैक्स तो लागू होगा ही। तो कई बार क्या होता है कि जो कंपनियां हैं वो आपका टैक्स हेवन्स में चली जाती हैं, अपने पैसे को टैक्स हेवन्स में ट्रांसफर कर देती हैं, तो इससे उनका पैसा बच जाता है। लेकिन अब क्या होगा, अब बेसिकली ये जो एक सौ छत्तीस देश हैं ये कंपनियों पर कम से कम इतना टैक्स तो लगाएंगे ही, इससे ज्यादा भी लगा सकते हैं लेकिन कम से कम इतना तो लगेगा ही। तो इससे क्या होगा कि बेसिकली जो बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं वो पैसे को किसी दूसरे देश में ट्रांसफर नहीं करेंगी, वो अपने पास ही रखेंगी। इससे उस देश की जो सरकार है जहां पर वो कंपनी मौजूद है उसकी सरकार को फायदा होने वाला है। तो ये बेसिकली हमें यहाँ पर न्यू ग्लोबल मिनिमम टैक्स की हमने बात की। इसके अलावा सूचनाओं के स्वचालित ऑटोमेटिक ट्रांसफर को लेकर के भी एक सिस्टम की शुरुआत की गई थी। तो दो हज़ार सत्रह में इस पहल की शुरुआत हुई थी, जिसका उद्देश्य था कि जो धनी व्यक्ति हैं, जो अमीर लोग हैं, उनके द्वारा ऑफशोर कर चोरी को रोका जा सके, अपतटीय कर चोरी को, ऑफशोर टैक्स इवेजन को रोका जा सके। ये देशों के बीच में वित्तीय खातों की जानकारी के स्वचालित आदान प्रदान की सुविधा प्रदान करता है। यानी कि बेसिकली दुनिया के जो भी देश हैं वो अगर आपका इस सिस्टम में शामिल होते हैं तो इस सिस्टम में शामिल होने की वजह से बेसिकली आपका इन देशों में अगर कोई अमीर व्यक्ति ट्रांजैक्शन करता है जाके, तो उसकी जो ट्रांजैक्शन की हिस्ट्री है वो दूसरे देश के साथ भी शेयर की जाएगी। ऐसा सिस्टम यहाँ पर बनाया गया है। तो ये हमने इस पूरे सिस्टम की बात की।
अब हमने दोनों ही प्रयासों को समझ लिया है। एक तो हमने ग्लोबल मिनिमम टैक्स की बात कर ली है और इसके साथ हमने ऑटोमेटिक ट्रांजैक्शन को लेकर के जो हिस्ट्री को शेयर करने की बात है उसको भी समझ लिया है। अब रिपोर्ट के प्रमुख बिंदुओं की अगर आप बात करें, रिपोर्ट में क्या कहा गया है उसको अगर आप समझें तो रिपोर्ट में कहा गया है कि पिछले एक दशक में ऑफशोर कर चोरी में आपको जो है कमी देखने को मिली है। ऑफशोर कर चोरी वही है कि आप अपने पैसे को किसी टैक्स हेवन में ट्रांसफर कर देते हैं। तो इसमें अगर आप देखें तो दुनिया भर में आपको कमी देखने को मिली है। 2013 के डेटा को अगर आप देखेंगे तो उस समय दुनिया की कुल जीडीपी का 10% हिस्सा वैश्विक टैक्स हेवन्स में मौजूद था और अब है, अब जो अगर आप देखें तो अब इस 10% का केवल 25% हिस्सा ही वहां पर मौजूद है। तो यहां पर आपको कमी जाहिर तौर पर देखने को मिली है, लेकिन चुनौतियां अभी भी बनी हुई हैं। जैसे बहुत सारी ऑफशोर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस ऐसे हैं जो कि अभी भी इस पूरे मैकेनिज्म में, कौन से मैकेनिज्म में, इस वाले मैकेनिज्म में अभी भी ऑटोमेटिक ट्रांसफर ऑफ हिस्ट्री में अभी भी शामिल नहीं है और बैंक सूचनाओं के स्वचालित आदान प्रदान में हिस्सा नहीं ले रहे हैं। कई बार आपको देखने को मिलेगा कि जो टैक्स हेवन्स हैं, खासतौर पर स्विस बैंक्स जो हैं, वो अपने नियम को लेकर के बहुत ज्यादा स्ट्रिक्ट माने जाते हैं। तो अधिकतर लोग वहां पर अपने पैसे को छुपा देते हैं। वो वहां पर अनुपालन सुनिश्चित करना अभी भी एक बड़ी जिम्मेदारी के तौर पर, बड़ी सीमा के तौर पर मौजूद है। और अरबपतियों के अरबपतियों के लिए हमें कर की दर में भी बहुत ज्यादा कमी देखने को मिलती है। तो जो लोग बिलियनर्स हैं उनको दुनिया भर में बहुत ज्यादा कम टैक्स देना पड़ता है, क्योंकि वो अपने टैक्स को बचाने के पैसे जो तरीके हैं वो निकाल लेते हैं। कई बार वो अपनी संपत्ति ही किसी दूसरे व्यक्ति को किसी दूसरे देश में ट्रांसफर कर देते हैं। तो सिचुएशन अगर आप देखेंगे तो वैश्विक अरबपतियों की प्रभावी कर दरें जो हैं वो उनकी संपत्ति का जीरो से 0.5% के आसपास मौजूद है। यानी कि दुनिया भर के जो अरबपति हैं, जो बिलियनर्स हैं, उनको अपनी संपत्ति पर जो टैक्स देना पड़ता है वो दुनिया भर में जो औसतन टैक्स अमाउंट है वो है जीरो से लेकर के 0.25% के आसपास। उदाहरण के लिए अगर आप देखेंगे तो बेसिकली अमेरिका के जो अरबपति हैं उनको अपनी संपत्ति पर 0.5% टैक्स देना पड़ता है, अपनी संपत्ति को बचा लेते हैं। वहीं फ्रांस के जो अरबपति हैं, बिलियनर्स हैं, उनको अपनी संपत्ति पर 0% का टैक्स देना पड़ता है। और ये करते किस तरह से हैं? ये बेसिकली अपनी जो आय है उसे बचाने के लिए शेल कंपनियों का उपयोग करते हैं। तो अपनी अमाउंट को, अपने पैसे को दूसरी कंपनी को ट्रांसफर कर देते हैं और अपनी कंपनी में लॉस दिखा देते हैं, जिसकी वजह से उनकी कंपनी को कोई टैक्स नहीं देना पड़ता और जो दूसरी कंपनी है उसको फायदा हो जाता है। तो अलग-अलग कंपनी में अगर आप पैसे को डिवाइड कर देंगे तो इसकी वजह से होगा क्या कि बेसिकली सारी कंपनियां टैक्स के दायरे से बाहर हो जाएंगी। तो इस तरह से आपको यहाँ पर पूरा सिस्टम देखने को मिलता है। इस पूरे सिस्टम पर हमने यहाँ पर बात की और कर चोरी को रोकने के लिए भारत सरकार की ओर से क्या प्रयास किए गए हैं उनकी अगर आप बात करें तो इसमें सरकार ने ई चालान की प्रक्रिया को शुरू किया है। इलेक्ट्रॉनिक चालान है जो चालान प्रक्रिया, इलेक्ट्रॉनिक चालान प्रक्रिया व्यापार लेन देन को ट्रैक करने के लिए और कर चोरी को रोकने में मदद करती है। इसके अलावा सरकार 2018 में आर्थिक भगोड़ा अपराधी अधिनियम को लेकर के आई थी, जिसका प्राथमिक उद्देश्य यही था कि जो आर्थिक अपराध करने वाले लोग हैं उनको देश से बाहर जाने से रोका जा सके और अगर वो देश से बाहर जाते हैं तो उनके खिलाफ कार्यवाही की जा सके। इसके अलावा सरकार की ओर से काला धन, अघोषित विदेशी आय और संपत्ति और कर अधिरोपण अधिनियम 2015 को भी लागू किया गया था, जिसका प्राथमिक उद्देश्य था कि काले धन पर अंकुश लगाया जाए, ब्लैक मनी को रोका जाए। इसके अलावा सरकार की ओर से 2002 में मनी लॉन्ड्रिंग रोकथाम अधिनियम लागू किया गया था और ये मनी लॉन्ड्रिंग और उससे संबंधित गतिविधियों को रोकने का प्रयास करता है। तो ये बेसिकली यहाँ पर दुनिया भर में टैक्स इवेजन को लेकर के क्या सिचुएशन है उस पर हमने बात की, क्या प्रयास किए गए हैं, भारत सरकार ने क्या प्रयास किए हैं, उनको भी यहाँ पर हमने समझा। अब बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं हमारी अगली खबर पे। तो हमारी जो अगली खबर है वो बेसिकली आपका बहुपक्षीय विकास बैंकों को लेकर के प्रस्तावित सुझावों के संबंध में है, यानी कि मल्टी डायमेंशनल बैंक जो होते हैं, मल्टी इंस्टीट्यूशनल बैंक जो होते हैं, उनको लेकर के ये पूरी खबर यहाँ पर बात की गई है। खबर चर्चा में इस वजह से आई है क्योंकि जी ट्वेंटी के एक विशेषज्ञ पैनल की ओर से सिफारिश की गई थी कि हमारे जो बहुपक्षीय विकास बैंक हैं उनमें सुधार की जरूरत है। तो बेसिकली उनको करना क्या चाहिए, उन्होंने उन बहुपक्षीय विकास बैंकों को व्यक्तिगत परियोजनाओं को वित्त पोषित करने से हट करके क्षेत्र विशिष्ट एरिया स्पेसिफिक परियोजनाओं और राष्ट्र सरकारों द्वारा उल्लिखित दीर्घकालिक परियोजनाओं में ध्यान केंद्रित करना चाहिए। तो उन्हें उनकी जो वर्किंग प्रोसेस है उसमें और ज्यादा सुधार की जरूरत है, ऐसा इस पूरे जो जी ट्वेंटी का पैनल था उसकी ओर से सिफारिश दी गई थी। अब सबसे पहले इस पैनल ने सिफारिश क्या दी है उसको समझने से पहले इंपॉर्टेंट है कि आखिर ये जो बहुपक्षीय विकास बैंक हैं ये होते कौन हैं और ये किस तरह से काम करते हैं। तो बहुपक्षीय विकास बैंकों की अगर आप बात करें तो ये अंतर्राष्ट्रीय संस्थान हैं, इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं, जिनमें विकसित और विकासशील देश दोनों शामिल होते हैं। और ये बैंक क्या करते हैं, ये बैंक आपके दुनिया भर के जो अलग-अलग प्रोजेक्ट्स हैं उनमें पैसा निवेश करते हैं। प्रोजेक्ट्स कौन-कौन से, जैसे कि आपका परिवहन का सेक्टर से जुड़ा प्रोजेक्ट हो गया, एनर्जी सेक्टर से जुड़े प्रोजेक्ट हो गए, शहरी बुनियादी या आपका जो अर्बन जो इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर है, या फिर आपका अपशिष्ट प्रबंधन जैसे सेक्टर हैं, यहाँ पर ये वित्त पोषण और टेक्नोलॉजिकल टेक्नोलॉजी ट्रांसफर का काम करते हैं। तो एक तरह से आप कह सकते हैं मीडिएटर के तौर पे काम करते हैं। मीडिएटर किस तरह से, तो ये जो बहुपक्षीय विकास बैंक होते हैं, यहाँ पर जो विकसित देश हैं वो आपका एम ये जो आपका बहुपक्षीय विकास बैंक है वहां पर ऋण देने में सहयोग करते हैं, जबकि जो विकासशील देश हैं वो आमतौर पर विकास परियोजनाओं के लिए उधार लेते हैं। तो पैसा कहाँ से आता है? पैसा आता है विकसित देशों से, और पैसा जाता कहाँ पर है? पैसा जाता है आपका विकासशील देशों में या फिर लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज में। और इस पूरे प्रोसेस में जो आपका बहुपक्षीय विकास बैंक है वो एक मध्यस्थ, वो एक मीडिएटर की भूमिका अदा करते हैं। इसके अलावा उद्देश्य की अगर आप बात करें, इनका उद्देश्य होता है गरीबी को कम करना, बुनियादी ढांचे का विकास करना, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना, मानव पूंजी का निर्माण करना, और इस तरह से जो हमारी दुनिया में कम आय और मध्यम आय वाले देश हैं उनका समर्थन करना।
उदाहरण के लिए अगर आप देखेंगे तो वर्ल्ड बैंक आपको मिलेगा, एक बहुपक्षीय विकास बैंक है। इसके अलावा एशियाई विकास बैंक है, इसके अलावा अफ्रीकी विकास बैंक है और अंतर अमेरिकी विकास बैंक है। तो ये सभी जो बैंक हैं ये आपके कौन से बैंक हैं? ये हैं आपके बहुपक्षीय विकास बैंक। तो ये हमने बहुपक्षीय विकास बैंकों की बात कर ली है। अब इंपॉर्टेंट ये समझना है कि आखिर इनमें सुधार की जरूरत क्यों है। तो सुधार की जरूरत को अगर आपको समझना है तो यहाँ पर सबसे पहले इंपॉर्टेंट ये है कि जो जलवायु संकट है वो लगातार बढ़ता जा रहा है। अगर आपको याद हो कि हमने जिन बैंकों की बात की वो बैंक जब गठित किए गए थे, बहुत पहले गठित किए गए थे, तो इनमें से अधिकांश बैंक जब गठित किए गए थे तो जो जलवायु परिवर्तन की समस्या है वो इतनी गंभीर नहीं हुआ करती थी। लेकिन अब धीरे धीरे जलवायु परिवर्तन की समस्या बहुत गंभीर होती जा रही है। ऐसे में हमें जलवायु परिवर्तन के लिए ज़्यादा से ज़्यादा फाइनेंसिंग की ज़रूरत है और अगर हमें वहाँ फाइनेंस देना है तो हमें सबसे पहले बहुपक्षीय विकास बैंक, क्योंकि इन्हीं बैंकों से ज़्यादा पैसा आता है, हमें सबसे पहले इन बैंकों के वर्किंग प्रोसेस में बदलाव करना होगा। तो सबसे पहले तो ये है कि अगर हमें अपने जलवायु संकट से निपटना है तो ज़्यादा पैसों की ज़रूरत है, और पैसे कहाँ से आएंगे? पैसे आएंगे आपके मल्टीनेशनल मल्टी डायमेंशनल जो मल्टी डायमेंशनल जो बैंक हैं वहां से पैसे आएंगे। इसके अलावा निजी क्षेत्रों की भागीदारी को भी सुनिश्चित करना इंपॉर्टेंट है। तो एमबीडी संचालन के लिए व्यापक निजी क्षेत्र की भागीदारी जरूरत है। तो अगर बदलाव आएगा तो हम इससे निजी क्षेत्र की भागीदारी भी सुनिश्चित कर सकते हैं। इसके अलावा एमबीडी की सफलता के लिए घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय जो स्टेक होल्डर्स हैं, जो हितधारक हैं, सार्वजनिक और निजी क्षेत्रों सहित विभिन्न हितधारकों के बीच में बेहतर समन्वय की जरूरत है। और ये बेहतर समन्वय कब आएगा? ये बेहतर समन्वय आएगा जब उनकी जो पूरा वर्किंग प्रोसेस है उसमें बदलाव होगा। तो ये बदलाव की जरूरत की बात हुई। इसके अलावा भारत में अगर आप देखें कि भारत और जो multi multi dimensional development bank हैं उनका इतिहास किस तरह का रहा है, तो दुनिया भर के जितने भी बहुपक्षीय विकास बैंक हैं उन्होंने किसी न किसी समय किसी न किसी तरह से भारत की मदद जरूर करी है। जैसे उदाहरण के लिए अगर आप देखें, सबसे पहले अगर आप विश्व बैंक की बात करें तो इसकी स्थापना 1944 में की गई थी और विश्व बैंक ने बेसिकली भारत में जो एक्टिव प्रोजेक्ट्स हैं और जो बंद हो चुके प्रोजेक्ट्स हैं उनमें मदद करने के लिए तकरीबन 97.6 बिलियन अमेरिकी डॉलर ऋण देने की बात की थी। इतना वादा उन्होंने किया था और कुल प्रतिबद्धता में से नब्बे सॉरी उन्नीस परसेंट जो जो अमाउंट है, जो ऋण है, वो वो आपका सार्वजनिक प्रशासन में गया है। इसके अलावा पंद्रह प्रतिशत जो ऋण है वो आपका कृषि क्षेत्र में गया है, मछली पकड़ने के लिए और वानिकी के लिए गया है, और ग्यारह प्रतिशत जो ऋण है वो परिवहन क्षेत्र के लिए गया है, और शेष जो ऋण बचता है वो दूसरे सेक्टर में लगाया गया है। तो ये तो हमने वर्ल्ड बैंक की बात की, तो वर्ल्ड बैंक ने भी हमारी सहायता की है। एशियाई डेवलपमेंट बैंक की अगर आप बात करें, एशियाई विकास बैंक की बात करें, तो इसका मुख्यालय मनीला में मौजूद है और इसकी स्थापना 1969 में की गई थी और स्थापना के समय इसने भारतीय परियोजनाओं की सहायता करने के लिए तकरीबन 59.7 बिलियन अमेरिकी डॉलर ऋण देने का वादा किया था। इसमें से 34 प्रतिशत ऋण परिवहन क्षेत्र के लिए, 25 प्रतिशत ऋण ऊर्जा क्षेत्र को और 10 प्रतिशत ऋण शहरी बुनियादी क्षेत्र के लिए आवंटित किया गया था।
इसके अलावा अगर आप एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक की बात करें तो इसका मुख्यालय आपको बीजिंग में मिलेगा, चाइना में मिलेगा और इसने 2016, इसको 2016 में स्थापित किया गया था और इसने भारत के लिए 9.9 बिलियन अमेरिकी डॉलर के वित्त पोषण की मंजूरी प्रदान की थी, जिसमें से 42% जो पैसे हैं वो परिवहन क्षेत्र में जाएंगे और 14% पैसे ऊर्जा क्षेत्र में और 12.6% पैसे इकोनॉमिक रेजिलियंस स्थापित करने के लिए दिए जाएंगे। तो ओवरऑल अगर आप यहाँ पर एक ट्रेंड देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि अधिकांश पैसे आते हैं वो परिवहन सेक्टर के लिए आते हैं, ट्रांसपोर्टेशन सेक्टर के लिए आते हैं, क्योंकि भारत एक बड़ा देश है, एक बहुत डाइवर्स कंट्री है, बहुत डाइवर्स ज्योग्राफी आपको देखने को मिलेगी। तो अगर हमारा परिवहन सेक्टर बड़ा होगा तो इसकी वजह से हमारा देश और ज़्यादा विकसित हो सकेगा और परिवहन सेक्टर के बड़े होने की वजह से पॉल्यूशन में भी एक इंपॉर्टेंट जो है रोल वो प्ले करता है। तो इस वजह से उस सेक्टर में सुधार करना बहुत इंपॉर्टेंट है। ये बेसिकली हमने भारत और बहुपक्षीय विकास बैंकों की क्या भूमिका रही है उस पर बात की। अगली खबर को अगर आप देखें तो अगली खबर में सतत कृषि के लिए फसल परिवर्तन को लेकर के बात की गई है। फसल परिवर्तन की प्रक्रिया पर यहाँ पर बात की गई है। तो एक रिपोर्ट है, एक पत्रिका है, नेचर वाटर पत्रिका। इस पत्रिका में एक रिपोर्ट प्रकाशित हुई है, एक अध्ययन प्रकाशित हुआ है। ये अध्ययन तमाम इंस्टीट्यूशंस की ओर से मिलकर किया गया है, जिसमें आपको आईआईटी बॉम्बे के प्रोफेसर्स मिलेंगे, इसके रिसर्चर्स मिलेंगे, डेलवेयर विश्वविद्यालय के जो रिसर्चर्स हैं वो मिलेंगे, कोलंबिया विश्वविद्यालय, Yale school of the environment के शोधकर्ता आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। तो ये अध्ययन बेसिकली भारत के उत्तरी मैदानी इलाकों, विशेष तौर पर अगर आप देखें तो सिंधु गंगा क्षेत्र में पानी की खपत और उसके सस्टेनेबल कृषि पर केंद्रित ये रिपोर्ट जो है, ये अध्ययन जो है पब्लिश किया गया है। तो ये रिपोर्ट बेसिकली बात करता है कि आपके भारत के जो मैदानी इलाके हैं, खासतौर पर सिंधु गंगा क्षेत्र जो है, वहां पर हम पानी की बचत किस तरह से कर सकते हैं, एग्रीकल्चर को कैसे सस्टेनेबली डेवलप कर सकते हैं, उसको लेकर के इस रिपोर्ट में बात की गई है। रिपोर्ट क्या बताती है उस पर अगर आप बात करें, रिपोर्ट के प्रमुख बिंदुओं को अगर आप देखें तो रिपोर्ट में कहा गया है कि फसल परिवर्तन के माध्यम से हम जल संरक्षण को ज्यादा बढ़ावा दे सकते हैं। तो अगर हम जो है अपनी फसल में परिवर्तन करें, अब सवाल उठता है कि परिवर्तन किस लिहाज से किया जाएगा। तो रिपोर्ट आपको ये बताती है कि खरीफ सीजन के दौरान चावल के स्थान पर जो है बाजरा उगाए जाने पर जोर दिया जाना चाहिए, बाजरा या फिर ज्वार, और रबी सीजन के दौरान गेहूं के स्थान पर ज्वार की ओर जाने पर जोर हमें देना चाहिए। और अगर हम ऐसा करते हैं, अगर हम अपने जो हमारे इंडो गैंगेटिक प्लेन है वहां पर इन फसलों को रिप्लेस करने की कोशिश करते हैं, तो इसकी वजह से बेसिकली पानी की पानी की खपत में 32% और किसानों के मुनाफे में 140% तक की बढ़ोतरी की जा सकती है। अब इसके अलावा अगर सीजन स्पेसिफिक अगर आप बात करें तो अगर हम इस तरह का प्रोसेस अपनाते हैं, चावल की जो खेती है उसको हम बाजरे से रिप्लेस कर देते हैं और रबी और गेहूं की जो खेती है उसको हम ज्वार से रिप्लेस कर देते हैं, तो इसकी वजह से फसल बदलने से खरीफ के सीजन में 55% और रबी के सीजन में 9% तक पानी की जो है बचत की जा सकती है। और किसानों के मुनाफे की अगर आप बात करें तो खरीफ के सीजन में किसानों को तकरीबन एक एक सौ उनतालीस प्रतिशत ज्यादा मुनाफा हो सकता है और रबी के सीजन में एक सौ बावन प्रतिशत ज्यादा मुनाफा आपको देखने को मिल सकता है। तो फसल में बदलाव की वजह से इतना फायदा आपको देखने को मिल सकता है। अब अगर बात करें बेसिकली आपका यहाँ पर एक चीज और आती है और वो है आपका ड्रिप इरिगेशन। तो यहाँ पर फसल परिवर्तन और ड्रिप इरिगेशन को लेकर के कंपैरिजन किया गया है। तो रिपोर्ट ये बताती है कि बेसिकली आपकी भूजल की कमी और ऊर्जा खपत को कम करने में फसल परिवर्तन जो है, यानी कि फसलों को बदलना, उनको रिप्लेस करना, ये जो मेथड है ये आपका ड्रिप इरिगेशन से ज्यादा बेहतर साबित हो सकता है। बेहतर किस तरह से? तो बेहतर इस तरह से कि बेसिकली जब आप बात करते हैं ड्रिप इरिगेशन की, ड्रिप इरिगेशन में क्या होता है अगर एक बार उसको आप समझें तो ड्रिप इरिगेशन में बेसिकली ये आपका इरिगेशन का एक मेथड है, सिंचाई की एक प्रक्रिया है जिसमें आप पूरे खेत में पानी डालने की बजाय छोटे-छोटे पाइप्स के जरिए जो आपकी फसल है उसकी रूट्स में आप जो है पानी डालने की कोशिश करते हैं, उनकी रूट्स तक आप डायरेक्टली पानी पहुंचाने की कोशिश करते हैं। तो इससे पानी की बचत बहुत ज्यादा होती है। लेकिन रिपोर्ट ये कहती है कि ड्रिप इरिगेशन से शुद्ध भूजल पुनर्भरण में चौंतीस प्रतिशत सुधार हो सकता है, जबकि फसल परिवर्तन से इसमें तकरीबन आपको इकतालीस प्रतिशत सुधार देखने को मिल सकता है। यानी कि अगर आप ड्रिप इरिगेशन लेते हैं तो उससे आपके ग्राउंड वाटर में जो सुधार होगा वो थर्टी नाइन, थर्टी फोर परसेंट रह सकता है और जो फसल परिवर्तन से ग्राउंड वाटर में सुधार होगा वो इकतालीस परसेंट रह सकता है। हालांकि रिपोर्ट ये कहती है कि हमें केवल एक ही मेथड नहीं अपनाना चाहिए, हम दोनों मेथड्स को अपना सकते हैं। रिपोर्ट ये बताती है कि अगर आप फसल परिवर्तन और ड्रिप इरिगेशन के संयोजन का, का काम करते हैं तो इसकी वजह से आप जिला स्तर पर जो भूजल की कमी है उसको अठहत्तर प्रतिशत तक कम कर सकते हैं अगर आप दोनों मेथड्स को अपनाते हैं, यानी कि आप फसल में भी परिवर्तन करते हैं और फसल में परिवर्तन के साथ साथ आप ड्रिप इरिगेशन को भी बढ़ावा देते हैं। तो दोनों का कंबाइंड मेथड जो होगा वो ज्यादा इंपॉर्टेंट आपके सामने, उससे ज्यादा बेनिफिट्स आपको देखने को मिल सकते हैं। तो ये बेसिकली इस पूरी रिपोर्ट में बात की गई थी, रिपोर्ट पर हमने बात की। अब बढ़ते हैं आगे, अगली खबर को देखें। अगली और अंतिम खबर पर अगर आप बात करें तो इसमें कहा गया है एंजल टैक्स पर सीबीडीटी की ओर से जो निर्देश जारी हुए हैं उन निर्देशों को लेकर के यहाँ पर बात की गई है। तो अगर निर्देशों की बात करें तो सीबीडीटी की ओर से ये सुनिश्चित करने के लिए कुछ निर्देश जारी किए गए हैं कि हमारे देश में उद्योग संवर्धन और आंतरिक व्यापार विभाग यानी डीपीआईआईटी, तो ये जो विभाग है इस विभाग द्वारा जो मान्यता प्राप्त स्टार्टअप हैं उन स्टार्टअप्स को बेसिकली आपका वित्त अधिनियम में संशोधित एंजल टैक्स प्रावधानों के तहत कोई अनावश्यक जांच का जो है सामना ना करना पड़े और स्टार्टअप्स को इससे नुकसान ना हो, ये सुनिश्चित करने के लिए बेसिकली आपका ये गाइडलाइंस जो हैं वो जारी की गई हैं। अब एक बार बेसिकली बात कर लेते हैं गाइडलाइंस की कि निर्देश क्या हैं। निर्देशों को अगर आप देखें तो इसमें कहा गया है कि सीबीडीटी ने अधिकारियों को ये निर्देश दिया है कि डीपीआईआईटी इसकी ओर से जो मान्यता प्राप्त स्टार्टअप हैं उनके लिए एंजल टैक्स प्रावधानों की जांच करने से परहेज करना चाहिए, उनको एंजल टैक्स को लेकर के ज्यादा जांच उनकी नहीं की जानी चाहिए। इसके अलावा अगर सिंगल इशू जांच है तो यदि मामला जो है केवल एक आयकर अधिनियम की धारा 56 टू fifty six two seven B की की निर्धार की एप्लीकेबिलिटी को लेकर के है। तो यहाँ पर बेसिकली जो जो जांच है आपकी वो मूल्यांकन अधिकारी द्वारा बहुत ज्यादा सत्यापन पर जोर नहीं दिया जाएगा और जो भी तर्क आपके जो स्टार्टअप्स हैं उनकी ओर से पेश किए जाएंगे, जो आपके मूल्यांकन अधिकारी हैं वो उन तर्कों को जो है बेसिकली स्वीकार कर लेंगे। इसके अलावा अगर मल्टी इश्यूज की जांच की जा रही है तो इसके दौरान बेसिकली एक मान्यता प्राप्त स्टार्टअप जो है अगर कई मुद्दों के लिए जांच की जा रही है उसकी, जिसमें आपका आयकर अधिनियम की धारा fifty six two seven B भी शामिल है, तो इसमें मूल्यांकन कार्यवाही के दौरान एंजल टैक्स प्रावधानों का जो है पालन नहीं किया जाएगा। तो ये कुछ निर्देश हैं जो कि आपकी सीबीडीटी की ओर से जारी किए गए हैं। एंजल टैक्स की अगर आप बात करें, एंजल टैक्स क्या होता है, तो एंजल टैक्स एक आयकर है जो कि थर्टी, जिसकी जो रेट है वो है थर्टी पॉइंट सिक्स परसेंट के आसपास। इसकी दर से लगाया जाता है जब कोई असूचीबद्ध कंपनी किसी निवेशक को उसके उचित बाजार मूल्य से अधिक कीमत पर शेयर जारी करती है। तो इंपॉर्टेंट क्या है, इंपॉर्टेंट यहाँ पर यह है कि एंजल टैक्स तब लगाया जाता है जब कोई अनलिस्टेड कंपनी, अनलिस्टेड कंपनी का क्या मतलब है, तो अनलिस्टेड कंपनी का मतलब ऐसी कंपनी से है जो कि शेयर बाजार पर, स्टॉक एक्सचेंज पर लिस्ट नहीं है। तो ऐसे में क्या होता है, अगर कोई कंपनी अपने स्टॉक एक्सचेंज पर लिस्ट नहीं है और वो किसी निवेशक को बेसिकली अपने उनकी उसकी जो बाजार वैल्यू है, बाजार मूल्य है, उससे ज्यादा मूल्य पर जो है शेयर जारी करती है, तो इस पर आपको एंजल टैक्स लगता हुआ दिखाई दे जाएगा। प्रारंभ में जो एंजल टैक्स था वो केवल आपके निवेशी, जो आपके निवासी निवेशक थे, जो डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स थे, उन पर लागू होता था। लेकिन दो हज़ार तेईस के माध्यम से, दो हज़ार तेईस में जो फाइनेंस एक्ट आया था उसके माध्यम से जो फॉरेन फॉरेनर हैं, फॉरेन इन्वेस्टर्स हैं, उन पर भी एंजल टैक्स को लागू कर दिया गया है। इसके अलावा दो हज़ार तेईस में अमेरिकी भारत के जो वित्त मंत्रालय है उसकी ओर से अमेरिका, ब्रिटेन और फ्रांस जैसे इक्कीस देशों के जो निवेशक थे उनको एंजल टैक्स से जो है छूट प्रदान की गई थी। इसके अलावा अगर भारत सरकार की ओर से इन स्टार्टअप्स को लेकर के अन्य पहलू की अगर आप बात करें तो इसमें जो पहली पहल है आपका वो है निधि, यानी कि नवाचारों के विकास और उपयोग के लिए राष्ट्रीय पहल। इसके अलावा सरकार की ओर से स्टार्टअप इंडिया एक्शन प्लान की भी शुरुआत की गई है। स्टार्टअप इकोसिस्टम को समर्थन पर राज्यों की रैंकिंग भी शुरू की गई है कि कौन सा राज्य स्टार्टअप को कितनी ज्यादा समर्थन दे रहा है, उसको उसके आधार पर रैंक किया जाएगा। इसके अलावा स्टार्टअप इंडिया सीड फंड योजना की भी शुरुआत की गई है ताकि स्टार्टअप्स को बेसिकली अपना प्रारंभिक जो वित्त पोषण है वो प्राप्त हो सके। तो ये बेसिकली यहाँ पर आज की जो है हमारी तमाम इंपॉर्टेंट खबरें थी। अंत में एक बार हम सीबीडीटी की भी बात कर लेते हैं। तो सीबीडीटी एक स्टैट्यूटरी बॉडी है जिसको आपका सीबीडीटी को बेसिकली आपका केंद्रीय राजस्व बोर्ड अधिनियम उन्नीस सौ तिरसठ के माध्यम से बनाया गया था। ये वित्त मंत्रालय के अंतर्गत राजस्व विभाग यानी कि रेवेन्यू डिपार्टमेंट के तहत काम करता है। सीबीडीटी भारत में प्रत्यक्ष कराधान से संबंधित नीतियों और उनके योजनाओं के निर्माण में योगदान देता है और आयकर विभाग के माध्यम से प्रत्यक्ष कर कानूनों के इंप्लीमेंटेशन की देखरेख करता है। प्रत्यक्ष करों में आपको आयकर देखने को मिलेगा, इनकम टैक्स देखने को मिलेगा, निगम कर यानी कॉर्पोरेट टैक्स मिलेगा और इस तरह के दूसरे टैक्स जिनको आप जो है प्रत्यक्ष तौर पर सरकार को देते हैं।
वो टैक्स आपको देखने को मिल जाएंगे। तो ये बेसिकली यहाँ पर हमारी तमाम इंपॉर्टेंट खबरें हुई जिन खबरों पर हमने बात की, और उम्मीद है कि ये खबरें आपको पसंद आई होंगी। हमने जितनी भी खबरों पर बात की है वो आपको समझ भी आई होंगी। और अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, ध्यान रखिए, पढ़ते रहिए। धन्यवाद।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।